ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है coolingpowerofair. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर में एयर वाले पार्ट का अगला topic, that is cooling power of the air. इससे पहले एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर में हमने बहुत सारे टॉपिक किए हुए हैं, जैसे कि वाटर वाले पार्ट में हमने पढ़ा था safe water, problem habitation, sources of water, shallow well और डीप वेल के बीच में difference, sanitary well, water pollution, उसके इंडिकेटर्स, डिजीजेस ऑफ वाटर, उसमें water borne disease, water based disease, water wash disease, water related disease. फिर प्योरिफिकेशन ऑफ वाटर में हमने लार्ज स्केल पे पढ़ा था, स्मॉल स्केल पे पढ़ा था। लार्ज स्केल के तहत हमने स्लो सैंड फिल्टर पढ़ा था, उसमें वाइटल लेयर पढ़ा था। फिर रैपिड सैंड फिल्टर, दोनों के बीच का difference. Methods of disinfection of water में हमने क्लोरिनेशन पढ़ा था, ओजोनेशन पढ़ा था, मेम्ब्रेन प्रोसेस पढ़ा था। क्लोरिनेशन के अंदर क्लोरीन डिमांड पढ़ा था, कॉन्टैक्ट पीरियड पढ़ा था, फ्री रेसिडुअल क्लोरीन पढ़ा था। फिर house hold purification of water पढ़ा था, steps of disinfection of well पढ़ा था, उसके तहत हमने डबल पॉट मेथड पढ़ा था, हॉरॉक्स अपरेटस पढ़ा था, हॉरॉक्स अपरेटस का न्यूमेरिकल भी हमने किया था। फिर हमने हार्डनेस ऑफ वाटर किया था, वाटर क्वालिटी स्टैंडर्ड्स, उसके अंदर अलग अलग एस्पेक्ट थे, माइक्रोबायोलॉजिकल एस्पेक्ट, उसके बाद रेडियोलॉजिकल एस्पेक्ट, उसमें माइक्रोबायोलॉजिकल एस्पेक्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट था। फिर वाटर हार्वेस्टिंग पढ़ा था और स्विमिंग पूल सैनिटेशन पढ़ा था। ये सब तो वाटर वाले में। फिर हमने एयर वाला पार्ट शुरू किया था, उसमें हमने कंफर्ट जोन पढ़ा था, उसके तहत हमने मैकआर्डल्स मैक्सिमम अलाउेबल स्वेट रेट पढ़ा था, या फिर कहना चाहिए predictable four hour sweat rate पढ़ा था। फिर हमने एयर टेम्परेचर भी पढ़ा, फिर हमने एयर ह्यूमिडिटी भी पढ़ा। फिर आज का topic cooling power of the air पढ़ेंगे। ठीक, तो इसके सारे, इसके पहले के सारे टॉपिक्स जो हैं उसके लिए आप चैनल की प्लेलिस्ट खोलोगे तो एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाले प्लेलिस्ट खोलोगे तो आपको ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस उनके नोट्स के साथ मिल जाएंगे। ठीक, तो शुरू करते हैं हमारा एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर के एयर वाले पार्ट का अगला topic, that is cooling power of the air. अब भाई cooling power of the air का मतलब क्या होता है? Cooling power of the air का मतलब होता है हवा की क्षमता कि वो कितनी जल्दी चीजों को ठंडा कर सकती है, that is cooling power of the air. अब ये जो हवा की क्षमता होती है चीजों को ठंडा करने की, वो तीन चीजों पे मुख्यतः निर्भर करती है। एयर की ह्यूमिडिटी यानी हवा में कितनी नमी है, आर्द्रता है, एयर का मूवमेंट यानी किस तरफ बह रही है, कितनी वेलोसिटी, कितनी स्पीड से बह रही है, और एयर का टेम्परेचर या हवा का तापमान। तो मुख्यतः इन तीन चीजों पर निर्भर करता है कि हवा कितनी जल्दी ठंडा करेगी। ठीक, तो पावर ऑफ द एयर हैट, इसको याद कैसे करेंगे? ठीक, तो पावर ऑफ द एयर को, coolingpowerofair को याद करना है तो एक बंदे को इमेजिन करो, ठीक है, जो कि बढ़िया एक हैट पहना हुआ है, ठीक है, एच ए टी हैट पहना हुआ है, बढ़िया खुश है, ठीक। अब यहाँ चली हवा, हवा चली तो क्या हुआ, हवा चली तो ये जो हमारा बंदा था ये बेचारा चौंक गया। क्यों? क्योंकि इसकी जो हैट थी वो तो उड़ गई, हैट जो थी वो उड़ गई। क्यों? क्योंकि पावर ऑफ एयर काफी ज्यादा था, power, power of the air काफी ज्यादा था, इसीलिए उसकी हैट जो है वो उड़ गई। ठीक है, तो हमने क्या याद किया, power of air. Power of air किस पे डिपेंड किया, पावर ऑफ द एयर बहुत ज्यादा थी तो बंदे की हैट उड़ गई। तो हैट में H stands for, H stands for humidity, ठीक है, A stands for, A stands for air movement, ठीक, and T stands for, T stands for temperature, right. तो पावर ऑफ द एयर या कहना चाहिए कि coolingpowerofair किस पे डिपेंड करता है, coolingpowerofair जो डिपेंड करता है वो हैट पे डिपेंड करता है। तो H is the humidity, A is the air movement and T is temperature. तो ह्यूमिडिटी, एयर मूवमेंट और टेम्परेचर पे डिपेंड करता है कि coolingpowerofair कितना होगा, ठीक। तो ऐसे आप याद कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो हमने देख लिया कि भैया coolingpowerofair जो होता है वो मुख्यतः तीन चीजों पे डिपेंड करता है, hat that is humidity, air movement and temperature. अब coolingpowerofair को नापने के लिए किस चीज की जरूरत पड़ती है, तो दैट इज katathermometer के इस्तेमाल करते हैं हम coolingpowerofair को मेजर करने के लिए। katathermometer कुछ इस तरह से दिखता है, देखो थर्मामीटर जैसे ही दिख रहा है, मगर ये देखो जो बल्ब है उसके अंदर क्या लाल लाल रंग का कुछ भरा हुआ है, ठीक है। ये लाल रंग का क्या होता है, ये एक्चुअली में अल्कोहल थर्मामीटर होता है। katathermometer जो होता है अल्कोहल थर्मामीटर होता है, ये याद रखना, ठीक। तो ये अल्कोहल भरा हुआ है katathermometer के अंदर। अब ये क्या नापता है katathermometer, ये एक्चुअल में ना हीट लॉस नापता है, कितनी हीट लॉस हुई किसी भी चीज से। तो हीट लॉस कैसे नापते हैं, तो उसके लिए एक बहुत अच्छा फॉर्मूला है, फॉर्मूले को याद कर लो बस कि भैया रेट ऑफ कूलिंग कैसे निकालते हैं, kata factor divided by average cooling time. Kata factor तो ठीक है कांस्टेंट होता है katathermometer के लिए, एवरेज कूलिंग टाइम निकालने के लिए हम एक प्रोसीजर करते हैं। अब क्या होती है वो प्रोसीजर, देखो हमारे पास ना katathermometer में एक हमने लिया ड्राई काटा, जो कि सिंपल katathermometer होता है, सिंगल बल्ब होता है, उस पर कुछ भी हमने रैप नहीं किया होता है। और एक होता है वेट काटा, कि भैया katathermometer जो होता है उसके बल्ब के ऊपर आपने क्लॉथ पूरा बाँध दिया।
जो ड्राई कांटा होता है वो छह या उसके ऊपर की रीडिंग बता सकता है और जो वेट कांटा होता है वो बीस या उसके ऊपर की रीडिंग बता सकता है। तो हमने किया क्या, ये हमारे पास दो कांटा है, एक है ड्राई कांटा, एक है वेट कांटा। एक ड्राई वाला जो है उसमें कोई भी कपड़ा हमने नहीं बांधा है, वेट कांटे के ऊपर हमने कपड़ा बांध दिया है बल्ब के ऊपर, ठीक। अब दोनों ही जो katathermometer होते हैं उसको हम गर्म पानी में डुबाते हैं। गर्म कितना गर्म होना चाहिए? करीब 130 डिग्री फ़ारेनहाइट तक गर्म होता है। तो हमको पता है यार, हमने गर्म पानी में इसको डुबा दिया तो इनका टेम्परेचर कितना पहुंच जाएगा? करीब 130 डिग्री फ़ारेनहाइट तक पहुंच जाएगा। अब दोनों को बाहर निकाला और जो ड्राई वाला था, मतलब जिसपे हमने कपड़ा नहीं बांधा था, ड्राई वाला था, उसको हमने, उसके बल्ब को हमने सूखे कपड़े से साफ कर दिया, जबकि जो वेट वाला है उस पर तो गीला कपड़ा, जो कपड़ा बंधा था वो तो गीला हो ही चुका है, ठीक। तो हमारे पास गर्म पानी में डुबाने के बाद दो थर्मामीटर आ गए, एक ड्राई वाला एक वेट वाला। वेट वाले के ऊपर हमने कपड़ा बांधा हुआ है, ठीक है। तो ड्राई वाला हो गया, वेट वाला हो गया, दोनों ही को हमने क्या किया था, 130 डिग्री फ़ारेनहाइट वाले गर्म पानी में डुबाया था। अब क्या किया हमने, इनको टांग दिया हवा में। तो सेकंड क्या होती है कि they are both suspended in the air, दोनों को हमने हवा में टांग दिया। अब क्या होगा, अब क्या होगा, हवा चलेगी। हमने हवा के अंदर टांग दिया था तो ये हम हवा चल रही है, हवा चल रही है। अब हवा जब चलेगी तो दोनों का ही तापमान जो हमने 130 डिग्री फ़ारेनहाइट तक चढ़ा दिया था, थोड़ा-थोड़ा गिर के भी, अब हम नोटिस करेंगे या रिकॉर्ड करेंगे कि कितनी तेजी से दोनों का तापमान, दोनों थर्मामीटर में तापमान गिरेगा, ठीक है। ड्राई में भी गिरेगा, वेट में भी गिरेगा। तो ये तापमान कितनी तेजी से गिरेगा ये किस पे डिपेंड करता है, ये डिपेंड करेगा cooling power of the air पे, ठीक है। तो जितनी, जितना ज्यादा कूलिंग पावर होगा उस एयर का, उतनी तेजी से इन दोनों थर्मामीटर्स में तापमान गिरेगा। तापमान बढ़ाने के लिए क्या किया था हमने, 130 डिग्री फ़ारेनहाइट के पानी में डुबाया था। अब तापमान जो गिरेगा उसको हम रिकॉर्ड कर लेंगे कितनी स्पीड से गिर रहा है, और ये किस पे निर्भर करेगा, cooling power, hat, humidity, air movement और टेम्परेचर, इस पे डिपेंड करेगा कि कितनी तेजी से दोनों थर्मामीटर्स में तापमान गिर रहा है। बस ये जो हमने रिकॉर्ड किया है ये हम एवरेज कूलिंग टाइम निकालेंगे, काटा फैक्टर हमारे पास रहेगा कांस्टेंट, तो इससे निकल आएगा भैया रेट ऑफ कूलिंग कितना है, उस हवा में का रेट ऑफ कूलिंग कितना है कि भैया कितनी पावर है उसमें ठंडा करने की। अब कूलिंग रेंज क्या होती है, katathermometer की बात करें तो 100 डिग्री फ़ारेनहाइट से 90 डिग्री फ़ारेनहाइट तक की कूलिंग रेंज है। इनफैक्ट ना एक और चीज आता है, दैट is जो काटा फैक्टर होता है उसकी वैल्यू अगर आपसे पूछी जाए तो आपको पता होना चाहिए 96 टू 100 डिग्री फ़ारेनहाइट तक की काटा फैक्टर की यूनिट होती है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि भैया काटा फैक्टर की यूनिट कितनी होती है, ठीक। अब आ, आज की डेट में अगर हम बात करें तो आज की डेट में katathermometer का इस्तेमाल किस लिए होता है? वैसे तो इसको जो हमने थ्योरी में पढ़ा कि cooling power of the air निकालने के लिए होता है, लेकिन आज की डेट में katathermometer का इस्तेमाल लो एयर वेलोसिटी को नापने के लिए होता है कि जो नीचे का हवा में नीचे की तरफ जो हवा बह रही है आसमान में, उसकी एयर वेलोसिटी नापने के लिए हम katathermometer का इस्तेमाल करते हैं आजकल। आजकल की बात करें तो प्रीवियसली भी देख लेते हैं कि पहले किसका इस्तेमाल करते थे हम हवा लो एयर वेलोसिटी को नापने के लिए, कि नीचे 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 जो हवा बह रही है वो कितनी तेज बह रही है उसको नापने के लिए पहले हम anemometer का इस्तेमाल करते थे। आज भी तुम चले जाओ तो कई जगह पे तुमको ये इस तरह के anemometer दिख जाएंगे। देखते हैं ये तीन तीन ऐसे रहते हैं, जैसे जैसे ये हवा चलती है, ये हवा अगर चल रही है इस तरफ तो ये इस तरह से घूमने लगते हैं। अब ये जब घूमेंगे तो क्या होगा, घूमेंगे तो यहाँ पे देखो स्पीड के लिए यहाँ पे मीटर लगा होता है, तो ये स्पीड से पता चलता रहता है कितनी स्पीड से हवा बह रही है। या फिर यहाँ देखो वायर के थ्रू नीचे जाता है, डिजिटली आप देख सकते हो कि कितनी स्पीड से हवा बह रही है। उस तरह से आप लो एयर वेलोसिटी anemometer से निकालते थे। ठीक, तो दो सवालों के जवाब एक ही सेंटेंस में है। आजकल katathermometer का इस्तेमाल किस लिए होता है? लो एयर वेलोसिटी के लिए। पहले लो एयर वेलोसिटी किससे निकालते थे? पहले लो एयर वेलोसिटी anemometer से निकालते थे। anemometer कुछ इस तरह का दिखता है, katathermometer कुछ इस तरह का दिखता है। ठीक है, तो ये तो हो गया आपका coolingpowerofair. ठीक, अगर मैं बात करूं, इतनी चीजें तो एटलीस्ट पहले आपको पता होनी चाहिए कि भैया coolingpowerofair क्या होता है। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो भाई थ्योरी एग्जाम में coolingpowerofair पे सवाल आता है, शॉर्ट नोट या वेरी शॉर्ट नोट आता है, तो ये आपको बनना चाहिए। ठीक, अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो वाइवा का सीधा सीधा सवाल कि भैया coolingpowerofair कैसे पता चलता है, किन तीन मेन तीन कंपोनेंट कौन कौन से होते हैं, तो ह्यूमिडिटी, एयर मूवमेंट और टेम्परेचर। सेकंड वाइवा का क्वेश्चन, काय से नापते हैं, तो katathermometer से नापते हैं। थर्ड क्वेश्चन, आजकल katathermometer किस लिए इस्तेमाल करते हैं, तो लो एयर वेलोसिटी के लिए। चौथा वाइवा का क्वेश्चन, पहले लो एयर वेलोसिटी किससे नापते थे, तो anemometer से। ठीक, तो ये तो हो गया आपके वाइवा के क्वेश्चन। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स और स्लाइड्स में वो सभी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज है। तो एक एमसीक्यू तो ये कईयों बार पूछा जाता है कि भैया cooling power of the air निकालने के लिए कौन कौन से कंपोनेंट की जरूरत होती है, या coolingpowerofair किन चीजों पर निर्भर करता है, तो humidity, air movement and temperature, that is hat.
एक और क्वेश्चन जो आजकल पूछा जाता है, आजकल katathermometer किस लिए इस्तेमाल होता है? तो लो एयर वेलोसिटी के लिए। एक और क्वेश्चन, पहले लो एयर वेलोसिटी नापने के लिए किसका इस्तेमाल होता था? तो anemometer. ठीक, तो ये आपके एमसीक्यूज हैं जो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि आजकल इमेज बेस्ड क्वेश्चन बहुत आते हैं, तो एक एमसीक्यू आपको इसकी इमेज पे आ सकता है katathermometer की, भैया पहचानो कि ये क्या है, या इनफैक्ट आपको anemometer की इमेज पे भी एमसीक्यू आ सकता है, तो आपको देखा हुआ होना चाहिए कि भैया anemometer कैसा दिखता है। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो आपको cooling power of the air में पता ही होनी चाहिए। Thank you.